Godawari power and Ispat limited के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में बाईबैक की अप्रूवल दे दी गई है। इस बाईबैक में कंपनी इक्कीस लाख पचास हज़ार fully paid up equity shares की बाईबैक करेगी और इस बाईबैक का प्राइस एक हज़ार चार सौ रुपये प्रति इक्विटी शेयर रखा गया है। और अगर हम लोग इस बाईबैक के प्राइस को इस शेयर के प्रीवियस क्लोजिंग प्राइस से कंपेयर करें जो एक हज़ार उन्नासी रुपये है, तो अभी यह बायबैक लगभग तीस परसेंट के प्रीमियम पर है। तो यह बायबैक कंपनी तीस परसेंट के प्रीमियम पर कर रही है। तो अगर आपके शेयर की बायबैक की जाती है तो आपको यहाँ प्रति इक्विटी शेयर तीन सौ इक्कीस रुपये का फ़ायदा हो सकता है, अगर हम लोग इस शेयर के बायबैक प्राइस को इस शेयर के प्रीवियस क्लोजिंग प्राइस से कंपेयर करें तो। कंपनी जो ये इक्कीस लाख पचास हज़ार इक्विटी शेयर्स की बायबैक कर रही है, ये total number of equity shares का one point six four percent है। इस बायबैक का साइज़ तीन सौ दस करोड़ रुपए है और ये तीन सौ दस करोड़ रुपए इस कंपनी के इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस के ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट के स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट के total paid up share capital and free reserve का सेवन परसेंट है और कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट के total paid up share capital and free reserve का सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट है। कंपनी ये बायबैक प्रोपोर्शनेट बेसिस पर टेंडर ऑफर रूट से कर रही है, यानी कि आपको इस बायबैक में पार्टिसिपेट करने के लिए अपने शेयर्स को टेंडर करने होंगे और इस बायबैक में प्रमोटर और प्रमोटर ग्रुप भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। कंपनी ने इस बायबैक की रिकॉर्ड डेट भी फिक्स कर दी है और इस बायबैक की रिकॉर्ड डेट अट्ठाईस जून दो हज़ार चौबीस है। तो अगर आप इस बायबैक में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपके लिए इस शेयर की बाइंग की लास्ट डेट सत्ताईस जून दो हज़ार चौबीस है और अगर आप इस कंपनी के एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं तो आपको अपने शेयर्स को होल्ड कर ही रखना होगा, तभी आप अपने शेयर्स को इस बायबैक में टेंडर कर पाएंगे। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने इस बायबैक के लिए बायबैक कमेटी भी कंस्टिट्यूट कर दी है। अब यही बायबैक कमेटी इस बायबैक से रिलेटेड सारे डिसीजंस लेगी और link in time India private limited को इस बायबैक के लिए रजिस्ट्रार की तरह अपॉइंट किया गया है। अभी कंपनी ने इस बायबैक की टाइमलाइन और अदर स्टैट्यूटरी डिटेल्स को रिलीज़ नहीं किया है। कुछ दिनों में ये डिटेल्स भी आ जाएंगे। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।